Welcome to all of you to the wonderful session of 24vani। आज के सेशन में आपका स्वागत है। तो हमने हमारे लास्ट सेशन में प्लाज्मा membrane के बारे में पढ़ा था। हमारा चैप्टर चल रहा है cell the unit of life, है ना। हमने प्लाज्मा membrane के बारे में पढ़ा था कि प्लाज्मा membrane कैसा स्ट्रक्चर है, किस चीज से बना हुआ है, कैसी प्रॉपर्टीज है, कितना प्रोटीन होगा, कितना लिपिड होगा। हमने कुछ ऐसी बातें की थी हमारे लास्ट सेशन के अंदर। आज के हमारे इस सेशन के अंदर हम एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम को कवर करने वाले हैं। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम होता क्या है, ठीक है, और उसे हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम कहा ही क्यों। चलिए, अ, स्टार्ट करते हैं, ठीक है, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के साथ में। तो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम पहली बात तो हमें सिर्फ Eukaryotic सेल में मिलेगा, क्योंकि हम बात कर चुके हैं हमारे जो Prokaryotic सेल है वहां पर मेम्ब्रेन्स नहीं मिल रही थी। हमने कहा था ना कि, अ, दे, अ, जो हमारे prokaryotes थे they lack membrane bound structures, वहां पर membrane बाउंड स्ट्रक्चर्स, अ, एब्सेंट थे prokaryotes के केस में। तो अगर हम यूकैरियोट के केस की बात करें तो यूकैरियोट का अगर मैं एक सेल बनाऊं आपके सामने, तो देखिए मान लीजिए ये एक Eukaryotic सेल है, ठीक है, मान लीजिए कि ये एक Eukaryotic सेल है, बहुत बड़ा सेल बना दिया मैंने। इसकी जो membrane है, इसकी membrane का नाम आप, आप सबको पता है, what we call it, we call it as plasma membrane. क्या कहेंगे इसकी membrane को? प्लाज्मा membrane कहेंगे, ठीक है। और इस प्लाज्मा membrane का सारा स्ट्रक्चर हम पढ़ चुके हैं। प्लाज्मा membrane के अंदर वैसे तो मैं सबसे लास्ट में पढ़ाऊंगा वो स्ट्रक्चर आपको जिसको कहा जाता है न्यूक्लियस, लेकिन मैं उसको ड्रॉ सबसे पहले कर रहा हूं। तो ये कर दिया मैंने न्यूक्लियस को draw. Nucleus is also a double membrane structure. Nucleus की भी दो membrane है, ठीक है। ये मैंने न्यूक्लियस को ड्रॉ कर दिया। और जो देखिए दो membrane है, तो इनर वाली membrane का नाम इनर न्यूक्लियर membrane, बाहर वाली का नाम आउटर न्यूक्लियर membrane, है ना। जो आउटर वाली membrane है, न्यूक्लियर membrane है, उसी में से आउटर वाली न्यूक्लियर membrane में से एक स्ट्रक्चर अराइज होता है इस तरीके से, फ्लैट स्ट्रक्चर्स हैं हमारे पास ये, और इन्हीं स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। क्या कहते हैं हम इन स्ट्रक्चर्स को? We call these structures as endoplasmic reticulum. इसको हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं।
इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की खास बात क्या है? इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर कहीं-कहीं, ठीक है, स्पेशली कहीं-कहीं स्पेशली जो न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के पास वाला जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वहां पर कुछ स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट हैं। इन स्ट्रक्चर्स का नाम है हमारे पास राइबोसोम्स। क्या नाम है? राइबोसोम्स। ये बना, और ये जो राइबोसोम्स है ना, ये न्यूक्लियस की बाहर वाली membrane पर भी प्रेजेंट हो सकता है। ये लीजिए, यहां बना देते हैं, ठीक है। तो यहां पर एक बात सबको समझ में आई कि जो न्यूक्लियर membrane है, आउटर न्यूक्लियर membrane है, उसी में से ये स्ट्रक्चर बना। इस स्ट्रक्चर का नाम है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर जब न्यूक्लियस के बिल्कुल, आ, पास में है, वहां पर कुछ बॉडीज पड़ी है, उन बॉडीज का नाम क्या है हमारे पास? राइबोसोम्स, ठीक है। उनका नाम क्या है? राइबोसोम्स। जो ये लाल रंग से बनाया है ये हमारे पास राइबोसोम्स। राइबोसोम्स एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो Prokaryotic सेल में भी था, जो Eukaryotic सेल में भी है। Prokaryotic सेल में क्यों था? क्योंकि इनके पास मेम्ब्रेन्स नहीं है। हमने यही कहा था कि membrane बाउंड स्ट्रक्चर्स, अ, वहां पर नहीं मिलेंगे हमें, Prokaryotic सेल में नहीं मिलेंगे। और ये जो, अ, राइबोसोम्स हैं membrane फ्री स्ट्रक्चर्स हैं, इनकी मेम्ब्रेन्स नहीं होती। यहां तक की बात आपको क्लियर है, ठीक है। इसी के बिल्कुल पास में, ठीक है, इसी के बिल्कुल पास में यहां बाहर की तरफ एक और स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, and we call that structure as Golgi body. क्या कहते हैं हम उसको? We call that, that structure as Golgi body. ये बना दिया हमने गोल्जी बॉडी। इसी तरीके के फ्लैट स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है। We call this structure cisternae. हम इन्हें सिस्टर्ना बोल सकते हैं। ये बना दिया हमने, हमने सिस्टर्ने। आई थिंक क्लियर है सिस्टर्ना। ये इस स्ट्रक्चर का नाम है हमारे पास गोल्जी बॉडीज। क्या नाम है? Golgi bodies. अब होगा क्या एक्चुअल के अंदर हमारे पास, जब हमारे पास राइबोसोम्स, देखिए एक चीज समझिए थोड़ी सी कि जो हमारे पास राइबोसोम्स है ना, जो हमारे पास राइबोसोम्स है, ये एक प्रोटीन का फॉर्मेशन कर रहे हैं। ये किसका फॉर्मेशन कर रहे हैं? They are protein factories, इसीलिए ये प्रोटीन का फॉर्मेशन कर रहे हैं।
और मान लीजिए ये राइबोसोम्स यहाँ पर प्रोटीन बना रहे हैं और ये प्रोटीन बनता बनता हमारे पास मूव कर रहा है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर। कहाँ पर? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर। तो ये प्रोटीन बनकर मान लीजिए यहाँ पर आ गया, ये प्रोटीन बनकर यहाँ आ गया। इस प्रोटीन को एक छोटे राउंड स्ट्रक्चर के अंदर, एक राउंड स्ट्रक्चर के अंदर इस प्रोटीन को यहाँ से निकालकर डाल दिया गया इसके अंदर, ठीक है। और इसको यहाँ से डिटैच करवा दिया गया, इसको यहाँ से डिटैच करवा दिया गया, ये करवा दिया हमने इसको यहाँ से डिटैच, ठीक है। और ये स्ट्रक्चर, इसका नाम क्या है? Vesicle, we call it as vesicle. और ये वेसिकल जो हमने नेक्स्ट स्ट्रक्चर बना रखा है जिसका नाम क्या है? गोल्जी बॉडी, ये इस गोल्जी बॉडी के ऊपर आकर फ्यूज हो जाता है। इस जगह पर आकर ये फ्यूज हो जाएगा। तो जब ये फ्यूज होगा इस तरीके से, मान लीजिए फ्यूज हो गया, तो जो ये प्रोटीन अपने अंदर पैक कर कर लेकर आया है उस प्रोटीन को उसने इसके अंदर गोल्जी बॉडी के अंदर छोड़ दिया। गोल्डी, गोल्जी बॉडी के अंदर इसने इस प्रोटीन को छोड़ दिया। ये लीजिए प्रोटीन आ गया अब गोल्जी बॉडी के अंदर। अब गोल्जी बॉडी उस प्रोटीन पर कुछ काम करेंगे, उसको सॉर्ट करेंगे, मतलब कि कहाँ पर उस प्रोटीन को भेजना है ये डिसाइड करेंगे, ठीक है। उसके ऊपर अगर कुछ मॉडिफिकेशंस करनी है, कुछ टैगिंग करनी है, तो वो टैगिंग की जाएगी। एक बात ये याद रखनी है। अब वो टैग लगाकर कहां कहां पर उस प्रोटीन को भेजा जा सकता है। उस प्रोटीन को, जो प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर बनकर आया, कहां पर आ गया? गोल्जी बॉडीज में आ गया। अब उस प्रोटीन को कहां पर भेजा जाएगा, ठीक है। उस भेजने के लिए उसके ऊपर एड्रेस लगाना पड़ेगा ना, टैग लगाना पड़ेगा, तो वो टैग लगेगा हमारे गोल्जी बॉडी के अंदर। और टैग लग चुका है, मान लीजिए एक्स वाई जेड कुछ भी टैग लग चुका है। उसके बाद में यहां से उस प्रोटीन को, ये लीजिए हमने यहां से उस प्रोटीन को निकाला, वो प्रोटीन यहां से नेक्स्ट के अंदर गया एंड then next में मूव किया, और यहाँ पे उस प्रोटीन को एक उसी तरीके के तरीके से वेसिकल को बनाकर उस वेसिकल के अंदर पैक कर दिया गया। ये कर दिया उस प्रोटीन को हमने पैक। ये वेसिकल यहां से डिटैच होगा और ये डिटैच हो गया वेसिकल। अब इसमें एक मॉडिफाइड टैग्ड प्रोटीन प्रेजेंट है। जो ये राउंड वेसिकल है, जो ये स्ट्रक्चर है, इसके अंदर राउंड, अ, हमारे पास प्रोटीन प्रेजेंट है इस राउंड स्ट्रक्चर में। अब ये प्रोटीन क्या-क्या फेट एक्वायर कर सकता है, इसका फेट क्या हो सकता है, कहां जाएगा अब ये प्रोटीन?
पहली बात, अगर ये प्रोटीन membrane का प्रोटीन है, देखिए एक सेल है, वो उसके अंदर स्ट्रक्चरल यूनिट प्रोटीन है, उसके अंदर बहुत सारा स्ट्रक्चर प्रोटीन से बना हुआ है। तो हमने लास्ट सेशन में जब प्लाज्मा membrane के बारे में पढ़ा था तो हमने ये भी तो देखा था ना कि प्लाज्मा प्लाज्मा membrane में कुछ proteins प्रेजेंट है। वो proteins कौन कौन से प्रेजेंट है? Extrinsic protein and intrinsic protein. On the ease of extraction हमने कुछ ऐसे proteins की बात की थी ना। तो एग्जैक्टली जो वो प्रोटीन थे वो कहाँ से आए थे? वो प्रोटीन इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के membrane के ऊपर से बनकर गोल्जी बॉडी में पैक होकर और फिर वो आगे की तरफ प्रोटीन ट्रेवल किए थे और वो प्रोटीन आकर कहाँ लग गए थे? प्लाज्मा membrane के अंदर आकर लग गए थे वो प्रोटीन। तो मतलब सेल कोई प्रोटीन अगर अपनी प्लाज्मा membrane में लगाना चाहता है, कोई सेल अपनी प्लाज्मा membrane में कोई प्रोटीन लगाना चाहता है, तो वो इसी तरीके से प्रोटीन बनकर आता है और प्लाज्मा membrane पर लग जाता है। I think यहां तक की बात क्लियर है, है ना। अब देखिए सेल्स कुछ सिक्रीट भी तो करते हैं, सेल्स कुछ सिक्रीट भी तो करते हैं। मान लीजिए ग्लैंड सेल है, एक सेल है हमारे, हमारे बकल कैविटी के अंदर, माउथ के अंदर बहुत सारे सेलिवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट हैं। तो वो जो सलाइवा प्रोड्यूस हो रहा है वो किसी ने तो सिक्रीट किया है ना। And we know that salivary amylase जो एंजाइम है वो एक प्रोटीन है, सलाइवरी अमाइलेज एक प्रोटीन है, वो किसी ने सिक, आ, किसी सेल ने सिक्रीट किया है। तो मतलब कोई सेल उस तरीके से कुछ सिक्रीशन भी तो कर सकता है, है ना। तो अगर बाय चांस ये प्रोटीन जो बनकर आया वो एक सिक्रीशन वाला प्रोटीन था जिसको सेल ने, ग्लैंड सेल ने बाहर रिमूव करना था सेल से, उसको सिक्रीट करना था, तो इसी प्रोटीन को सेल के बाहर भेजा जा सकता है सिक्रीट, सिक्रीशन के लिए, उस प्रोटीन को बाहर भेजा जा सकता है। तो देखो दो फेट बता दिए मैंने आपको। पहला फेट हमारे पास क्या था कि वो एक membrane का प्रोटीन बन सकता है। दूसरा फेट वो एक सिक्रीशन, वो सिक्रीशन में रोल प्ले कर सकता है, वो सिक्रीट हो सकता है। नेक्स्ट, अब इंपॉर्टेंट बात आ चुकी है हमारे पास इससे भी ज्यादा कि जो वो प्रोटीन बनकर आया वो प्रोटीन एक अदर ऑर्गेनेली, एक अदर ऑर्गेनेली जिस ऑर्गेनेली का नाम है हमारे पास वैक्यूल। क्या नाम है उस ऑर्गेनेली का? वैक्यूल। लेख देख लेते हैं आप इसको, वैक्यूल। <coughs> ये प्रोटीन इस वेसिकल से इस वैक्यूल के अंदर जा सकता है, मतलब ये एक वैक्यूल का प्रोटीन हो सकता है। मतलब अंदर जाने का मतलब यहाँ पे है कि क्या पता उसका उस वैक्यूल में काम हो या उस वैक्यूल की membrane में काम हो।
ठीक है, तो वो वैक्यूल के अंदर जा सकता है वो प्रोटीन। उसके अलावा हमारे पास क्या हो सकता है कि जो वो प्रोटीन बनकर आया हमारे पास, वो मूव कर सकता है एक और ऑर्गेनेली, जिस ऑर्गेनेली का नाम है हमारे पास लाइसोसोम। क्या नाम है हमारे पास? लाइसोसोम। ये तो सुना होगा ना नाइन्थ क्लास में सब सबको मतलब ऐसा पढ़ाया जाता है कि lysosomes are called the suicide bags of the cells, है ना। <clears throat> ये तो सुना होगा सबने पुराने टाइम में। तो देखिए लाइसोसोम्स, ठीक है, तो इन ये प्रोटीन जो बनकर आया वो लाइसोसोम के अंदर भी जा सकता है, ठीक है, वो लाइसोसोम का, के अंदर जा सकता है और लाइसोसोम की फॉर्मेशन में रोल प्ले कर सकता है, हम ये बात बोल सकते हैं। I think यहां तक की बात क्लियर है, है ना, कि जो प्रोटीन यहां पर बनकर आया वो प्रोटीन कहां कहां पे मूव कर सकता है। वो प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर जा जाएगा। वो हो सकता है क्या पता प्रोटीन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का ही हो तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर ही रह जाए, एक काम ये भी हो सकता है। वो प्रोटीन आगे चलकर गोल्जी के पास जा सकता है, वो प्रोटीन आगे चलकर गोल्जी के पास जा सकता है। जब वो प्रोटीन गोल्जी से आगे मूव करेगा, जब वो गोल्जी से आगे मूव करेगा तो वो प्लाज्मा membrane का प्रोटीन बन सकता है, वो एक सिक्रीशन में रोल प्ले करने वाला प्रोटीन बन सकता है, है ना, वो सिक्रीशन में रोल करने वाला प्रोटीन बन सकता है, वो एक वैक्यूल का प्रोटीन बन सकता है, वो एक लाइसोसोम का प्रोटीन बन सकता है। इसके अलावा उसका कोई फेट नहीं होगा, इसके अलावा उसका कोई फेट नहीं होगा। तो देखिए अब सेल के अंदर अंदर, बाहर वाले को छोड़ दो, सेल के अंदर अंदर की बात करो, endoplasmic reticulum, Golgi bodies, vacuoles और लाइसोसोम्स, है ना। Golgi bodies, endoplasmic, endoplasmic reticulum, Golgi bodies, vacuoles और लाइसोसोम सेल के अंदर इतने स्ट्रक्चर्स के फंक्शंस एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेटेड है। ये बात आपको समझ आनी चाहिए, इसीलिए इतनी बात बताई मैंने कि यहां से जो प्रोटीन बनकर आया वो यहां पे जाएगा, मतलब ये दोनों कोऑर्डिनेटेड है। वो प्रोटीन वैक्यूल पे जा सकता है, मतलब ये इनके साथ कोऑर्डिनेटेड है। वो प्रोटीन लाइसोसोम में जा सकता है, ये उसके साथ उसका कोऑर्डिनेशन हो सकता है। तो इन सभी स्ट्रक्चर्स का, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का, गोल्जी बॉडी का, वैक्यूल का और लाइसोसोम का फंक्शन जो है हमारे पास, they are coordinated, coordinated. That's why these are together, these together actually, these together are known as endomembrane system. इन्हीं चार Organelles को इंक्लूड किया जाता है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में। क्या इन्हीं चार Organelles को we can say that include किया जाता है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में। बिल्कुल यहां तक की बात आपको समझ में आ गई होंगी। देखिए अब सुना होगा थोड़ा सा ना आपने कि जो लाइसोसोम्स होते हैं वहां पर ब्रेक डाउन का काम होता है, कुछ चीजों को तोड़ दिया जाता है वहां पर। अब देखो यहाँ पे कोई प्रोटीन बना, उसका कुछ काम होगा, वो बाहर गया, वो वैक्यूल में गया, बट मतलब हर चीज इतनी परफेक्ट भी तो नहीं होती ना, कुछ गड़बड़ हो सकती है। अगर वो प्रोटीन एक गड़बड़ाया हुआ प्रोटीन बना है, ठीक है, मतलब जिसका स्ट्रक्चर एज सच जैसा होना चाहिए था वैसा नहीं है उसका स्ट्रक्चर, ठीक है, तो मतलब वो प्रोटीन कुछ गड़बड़ क्रिएट कर सकता है। दैट्स वाई हम उस प्रोटीन को तोड़ देना चाहते हैं। और एक प्रोटीन जब टूटेगा तो वो लाइसोसोम में टूटेगा। और देखिए प्रोटीन बना कैसे था, अमीनो एसिड्स को जोड़ते रहे, जोड़ते रहे। अगर हम एक अमीनो एसिड को दूसरे अमीनो एसिड के साथ जोड़ दिया, तो दूसरे को तीसरे के साथ जोड़ दिया, तीसरे को चौथे के साथ जोड़ दिया, तो तभी प्रोटीन बना, है ना, तभी प्रोटीन बना। और अगर उस प्रोटीन को दोबारा लाइसोसोम ने तोड़ दिया, मतलब उन अमीनो एसिड्स को फिर से अलग-अलग कर दिया, है ना, वो cytoplasm के अंदर फिर से अलग-अलग हो चुके हैं, फिर उन्हीं अमीनो एसिड्स को फिर से यहाँ पे यूज किया जाएगा, तो अल्टीमेटली साइकिल वहीं पर आ गई टूटने के बाद में, है ना। तो दैट्स वाई इन सब के फंक्शंस कोऑर्डिनेटेड है एक दूसरे के साथ में। इसके अलावा अगर हम बात करें, अ, क्लोरोप्लास्ट की, इसके अलावा अगर हम बात करें माइटोकॉन्ड्रिया की, पेरोक्सिसोम की, उनके फंक्शंस इनके साथ कोऑर्डिनेटेड नहीं है। इन, इन, इनके फंक्शन, उनके फंक्शंस इन Organelles के साथ में कोऑर्डिनेटेड नहीं है। किस किस के? माइटोकॉन्ड्रिया का, क्लोरोप्लास्ट का और पेरोक्सिसोम का। इसी वजह से वो एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट नहीं है। अब आपके मन में एक क्वेश्चन अराइज हो रहा होगा प्रोबेबली कि राइबोसोम्स तो यहीं पर अटैच है, प्रोटीन यहीं पर बन रहा है, तो फिर वो अपना प्रोटीन कहां से लेकर आएंगे? अगर माइटोकॉन्ड्रिया को प्रोटीन चाहिए तो वो अपना प्रोटीन कहां से लेकर आएगा? क्लोरोप्लास्ट को अगर प्रोटीन चाहिए तो वो क्लोरोप्लास्ट अपना प्रोटीन कहां से लेकर आएगा? इस बात का कौन जिम्मेवार है? ठीक है, अब एक्चुअल के अंदर होता क्या है, जो राइबोसोम्स सेल के अंदर फ्री प्रेजेंट होते हैं, the mem-, the ribosomes which are not attached to the endoplasmic reticulum membrane, वो राइबोसोम्स जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की membrane पर अटैच्ड नहीं है, मतलब फ्री राइबोसोम्स। अगर मैं उन फ्री राइबोसोम्स को बनाना चाहूँ तो मान लीजिए मैंने यहाँ पर फ्री राइबोसोम्स बना दिए जो cytoplasm में बिल्कुल फ्री प्रेजेंट है।
हो गया ना ये फ्री राइबोसोम्स। जो फ्री राइबोसोम्स प्रोटीन सिंथेसाइज करेंगे, that is for mitochondria, that is for chloroplast, that is for peroxisomes. ठीक है, यहां तक की बातें क्लियर है। ठीक है, जो उन्होंने प्रोटीन बनाना है, फ्री वाले राइबोसोम्स ने प्रोटीन बनाना है, वो उनके पास चला जाएगा। बाकी जो बाकी कुछ बचा हुआ प्रोटीन वो खुद बनाएंगे। किस तरीके से बनाएंगे माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट, वो जब हम टॉपिक पढ़ेंगे ना माइटोकॉन्ड्रिया क्लोरोप्लास्ट, वहां पर बहुत अच्छे से क्लैरिफाई हो जाएगा। अभी के लिए हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं हमारे पहले स्ट्रक्चर को, पहले स्ट्रक्चर को जिसको कहा जाता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, क्या कहा जाता है? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, तो पढ़ना स्टार्ट करते हैं हम हमारे स्ट्रक्चर को जिसको हम बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। लीजिए एक बार थोड़ी सी जगह बनाते हैं। ठीक है, टॉपिक का नाम है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। मतलब हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम पढ़ना है। एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के अंदर चार चीजें पढ़नी है, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, vacuoles और लाइसोसोम्स। ठीक है, इन चार चीजों को कवर करेंगे। अगर हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें, देखो cytoplasm के अंदर है, बीच वाले पार्ट में प्रेजेंट है, एंडोप्लाज्म में प्रेजेंट है। Reticulum, what actually reticulum means, reticulum का मतलब क्या है? रेटिकुलम का मतलब होता है जाल। क्या कहते हैं उसको? जाल। जो एक एंडोप्लाज्म में एक जाल फैला हुआ है, उसी जाल का नाम है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो देखिए, तो बीच वाली तरफ में जो ये जाल प्रेजेंट है, इसी जाल का नाम है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ठीक है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम membrane वाले स्ट्रक्चर्स है, इनकी मेम्ब्रेन्स है, डबल membrane है। और जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ना हमारे पास, ये हम ये बोल सकते हैं कि इसका जो ओरिजिन है वो न्यूक्लियस की बाहर वाली membrane से हुआ है। इसका जो ओरिजिन है वो न्यूक्लियस की बाहर वाली membrane से हुआ है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो तरह का होता है हमारे पास, ठीक है, दो तरह का होता है। ये हो सकता है हमारे पास rough endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum, reticulum जिसको शॉर्ट फॉर्म में आर ई आर कहा जाता है। ये हो सकता है हमारे पास स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये क्या हो सकता है हमारे पास? स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो सकता है। चलिए थोड़ा सा यहां से भी इरेज कर देते हैं ताकि हम चलिए, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हो सकता है हमारे पास, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, एस ई आर। देखिए आज ठंड बहुत है, ठीक है, ठंड से बच के रहिए। जो हमारे पास रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ठीक है, वो रफ क्यों है? देखिए ये वाला एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम हमें स्मूथ दिख रहा है। क्यों स्मूथ दिख रहा है? क्योंकि इसके ऊपर राइबोसोम्स नहीं प्रेजेंट। लेकिन अगर हम अंदर वाले राइबो, अ, अ, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें, उसके ऊपर राइबोसोम्स अटैच्ड है, इसी वजह से जो उसका अपीयरेंस है, उसका जो लुक है, वो रफ है। Rough endoplasmic reticulum is rough due to the presence of ribosomes over its surface. ये रफ क्यों है? Because it is rough because ribosomes are attached over its surface. Ribosomes are attached. ठीक है, ये वाला रफ क्यों नहीं है, ये वाला स्मूथ क्यों है? Because ribosomes are absent. Ribosomes are absent. Ribosomes are absent. वहां पे राइबोसोम्स प्रेजेंट है, यहाँ पे राइबोसोम्स एब्सेंट है। प्रेजेंट है तो रफ है, प्र-, अ, नहीं है तो स्मूथ है। ठीक है, राइबोसोम्स का काम है प्रोटीन का सिंथेसाइज करना। राइबोसोम्स का क्या काम है? प्रोटीन का सिंथेसाइज करना। तो rough endoplasmic reticulum is associated with the synthesis of proteins. तो किसके साथ एसोसिएटेड है? With associated with synthesis of synthesis of proteins. ये प्रोटीन सिंथेसाइज कर रहे हैं। लेकिन अगर आप बात करें स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, तो वो प्रोटीन नहीं बना रहे, they are associated with the synthesis of lipids. क्या बना रहे हैं ये? लिपिड्स बना रहे हैं।
अब हमारी बॉडी में देखिए कहाँ लिपिड बन रहे हैं, कहाँ प्रोटीन बन रहे हैं। देखिए पहली बात तो प्रोटीन तो सब सेल को चाहिए, ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्टिविटी प्रोटीन की अगर देखे जाए तो वो सेल्स कर रहे हैं जो एंजाइम्स को सिक्रीट कर रहे हैं, जो एंजाइम्स को सिक्रीट कर रहे हैं, तो वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा अमाउंट में मिलेंगे जहाँ पर हाई प्रोटीन एक्टिविटी है, ठीक है। लेकिन अगर हम स्पेशली बात करें हमारे स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की, तो ये वहाँ पर ज़्यादा एसोसिएटेड है जहाँ पर, अ, हॉर-, स्टीरॉयड हार्मोन्स बन रहे हैं, ठीक है। तो जहाँ पर हमारे स्टीरॉयड हार्मोन्स बन रहे हैं वहाँ पर इसकी एक्टिविटी हमें ज़्यादा मिलने वाले हैं, ठीक है। अगर हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात करें, देखिए इस एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने इस कंप्लीट cytoplasm को दो पार्ट्स में डिवाइड किया था। कितने पार्ट्स में? दो पार्ट्स में। एक इसके अंदर वाला पार्ट, एक इसके बाहर वाला पार्ट। अंदर वाला पार्ट और बाहर वाला पार्ट। अंदर वाला पार्ट क्या है यहाँ पर? अंदर देखिए कोई भी चीज है हमारे पास, उसके बीच की जो जगह है ना, हम उसको ल्यूमेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम? ल्यूमेन बोलते हैं। तो अंदर वाला पार्ट ल्यूमिनल, क्या नाम है अंदर वाले पार्ट का? ल्यूमिनल। लिख दें यहाँ पर एरो लगाकर, अंदर वाले पार्ट का नाम ल्यूमिनल कहेंगे। और अगर हम बात करें बाहर वाले पार्ट की, cytoplasm के, सॉरी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाहर वाले पार्ट की, तो उसको बोल सकते हैं हम एक्स्ट्रा ल्यूमिनल। क्या बोल सकते हैं हम उसको? एक्स्ट्रा ल्यूमिनल, एक्स्ट्रा ल्यूमिनल या फिर साइटोप्लाज्मिक, या फिर क्या बोल सकते हैं, साइटोप्लाज्मिक पार्ट भी बोल सकते हैं, जो बाहर की तरफ प्रेजेंट है, ठीक है। यहां तक की बात क्लियर है। अब यहां से हमें मूव करना है। देखिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम इतना ही है। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद में हमने मूव करना है हमारे, अ, जो ये गोल्जी महाशय है, गोल्जी की तरफ हमने मूव करना है कि गोल्जी क्या है, ठीक है। जो हमारे पास गोल्जी स्ट्रक्चर्स हैं, देखिए एक चीज और रह गई हमारे पास, थोड़ा सा देखिए कि जो हमारे पास एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ना, उसके अंदर जो हमने स्ट्रक्चर्स की फॉर्मेशन की, ये स्ट्रक्चर्स तीन तरह की हमें मिल सकती हैं। ये स्ट्रक्चर्स तीन तरह की हमें मिल सकती हैं। They can be cisternae, they can be tubules, they can be vesicles. तो सिस्टर्ने, ट्यूब्यूल्स और वेसिकल्स की फॉर्मेशन हो सकती है। अब ये सिस्टर्ने क्या है, ट्यूब्यूल्स क्या है, ये वेसिकल्स क्या है? देखिए जो स्ट्रक्चर्स मैंने अभी ड्रॉ कर रखी है ये सिस्टर्ने हैं। अगर हम बात करें ट्यूब्यूल्स की, तो ट्यूब्यूल्स ना ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स है। ट्यूब्यूल्स कैसे हैं? ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स है, इस तरीके के इंटरकनेक्टेड ट्यूब्स होती हैं इस तरीके से, ठीक है। उनको हम ट्यूब्स, ट्यूब्यूल्स बोलते हैं। ये हो गया सिस्टर्ने, सिस्टर्ने इसको बोल देंगे ट्यूब्यूल्स, ठीक है। और जो ये राउंड राउंड स्ट्रक्चर्स हमने वेसिकल्स बाहर निकाली थी, ये थर्ड पार्टी, थर्ड, थर्ड टाइप हो जाता है वेसिकल्स। तो ये हमें सिस्टर्ने, ट्यूब्यूल्स और वेसिकल्स की फॉर्म में मिल सकता है, मिलता है, मिल सकता है, मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पे मूव करते हैं जिसको हमने गोल्जी कहा। अगर हम गोल्जी की बात करें, ठीक है, तो गोल्जी बॉडीज को डिस्कवर किया था हमारे एक साइंटिस्ट ने जिनका नाम था कैमिलो गोल्जी। क्या नाम था? कैमिलो गोल्जी। 1898 में उन्होंने ये डिस्कवरी की थी, ठीक है। तो लिखते हैं इसके बारे में, पहले हम इसको इरेज कर दें, अगर आप सब नोट करना चाहते हैं तो इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। कैमिलो गोल्जी ने डिस्कवरी की थी, ठीक है। गोल्जी बॉडीज की अगर हम बात करें तो वहां पर हमें सिस्टर्ना ही मिलते हैं बहुत सारे, ठीक है। गोल्जी बॉडीज में हमें बहुत सारे सिस्टर्ने मिलते हैं, जिस तरीके के सिस्टर्नास मिलते हैं हमारे यहाँ पर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, ठीक है, उसी तरीके के हम, हमने यहाँ पर सिस्टर्ना के बारे में पढ़ना है। अब गोल्जी बॉडीज का काम हमने थोड़ा सा पढ़ ही लिया है, ठीक है, तो हमें गोल्जी बॉडीज को ज़्यादा कवर अप करने में देर नहीं लगेगी, ठीक है। फटाफट से हम गोल्जी बॉडीज को कवर करते हैं। गोल्जी बॉडीज, गोल्जी, पहली बात तो इनके नाम भी बहुत सारे हैं, हैं इनके नाम ही बहुत सारे हैं। गोल्जी बॉडीज को गोल्जी अपरेटस कहा जाता है, गोल्जी बॉडीज को ही डिक्टियोसोम्स भी कहा जाता है। साइंटिस्ट का नाम जिसने डिस्कवर किया कैमिलो गोल्जी, तो मतलब साइंटिस्ट के नेम पर ही इस अपरेटस का नाम भी है। साइंटिस्ट का नाम है कैमिलो गोल्जी। अगर ईयर की बात करें तो इनका जो ईयर था दैट इज 1898। कौन सा ईयर? 1898, ठीक है, 1898 के अंदर इस ऑर्गेनेली की डिस्कवरी हुई थी, ठीक है। सिस्टर्ने हैं कुछ इस तरीके के हमारे पास। देखिए <clears throat> अब अगर हम इसकी बात करें ना गोल्जी की, तो हमें गोल्जी में दो फेज नजर आ रहे हैं। कौन से दो फेज? एक तो ये वाला फेज जो हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरफ प्रेजेंट है, एक वो वाला फेज जो बिल्कुल दूसरी तरफ प्रेजेंट है, है ना। इस तरीके से एक इधर वाली तरफ फेस है और एक इधर तरफ, इस दूसरी तरफ फेस है। हालांकि ये इंटरकनेक्टेड होते हैं एक दूसरे के साथ में, ठीक है, इंटरकनेक्टेड होते हैं एक दूसरे के साथ में, बट फिर भी दो फेज हो गए, एक बाहर वाला फेस, सॉरी अंदर वाला फेस बोले तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ये वाला फेस, और एक ये बाहर वाला फेस। जो हमारा अंदर वाला फेज है इसके हमारे पास तीन नाम हैं, ठीक है। पहली बात तो ये सेम साइड में प्रेजेंट है। जब सेम सेम साइड की चीज होती है ना तब हम उसको सिस, केमिस्ट्री में सुना होगा जब दो ग्रुप सेम तरफ प्रेजेंट होते हैं उसको सिस बोलते हैं। तो ये अंदर की तरफ प्रेजेंट है, न्यूक्लियस की तरफ प्रेजेंट है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की तरफ प्रेजेंट है, सेम सेम जगह प्रेजेंट है, ठीक है। तो हम इसको सिस फेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं अंदर वाले फेज को? हम सिस फेज बोलते हैं, सिस फेज, ठीक है। यहां पे देखिए वेसिकल बनकर आकर फ्यूज हुई, फ्यूज होने से क्या होगा, ये एंड, अ, जो गोल्जी बॉडी है ये फॉर्म हो जाएगी, ये बड़ी हो जाएगी, है ना, फॉर्म हो जाएगी। ऑब्वियसली बात है, इतना, अ, लिपिड आकर अगर इसके ऊपर लग चुका है तो ये बड़ी हो जाएगी ना, और अगर प्रोटीन आगे लगेगा तो ये और बड़ी हो जाएगी। तो प्रोटीन और लिपिड आकर यहाँ पे इसको बड़ा करने का काम कर रहे हैं इस साइड से, इसी वजह से सिस फेज को फॉर्मिंग फेज भी कहा जाता है। We call it as forming phase, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, सिस फेज हो गया, फॉर्मिंग फेज हो गया। अगर हम नेक्स्ट थिंग की बात करें तो नेक्स्ट थिंग हमारे पास यहाँ पर क्या है कि जो, अ, हम क्या कहते हैं इसको, कनकेव एंड कन्वेक्स सुना होगा ना, है ना। तो इसी फेज को कन्वेक्स फेज भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Convex phase. अब बच्चों को यहाँ पर बड़ी कंफ्यूजन रहती है कि सर ये कन्वेक्स क्या होता है या कनकेव क्या होता है, और तो फिजिक्स से चलता चलता एक BIOLOGY में और आ गया। देखिए बहुत सिंपल है कन्वेक्स और कनकेव को याद रखना। जैसे मैंने याद रख रखा है, मैंने जैसे मैंने याद कर रखा है, एग्जैक्टली आप वैसे याद कर सकते हैं। मैं मेरी ट्रिक बताता हूँ मैंने कैसे याद किया था हमारे टाइम में। देखिए दो फेज हो गए, एक तो बाहर वाला फेज हो गया, तो ये एक अंदर वाला फेज हो गया, इस तरीके से हो गया ना। अब कोई चीज इस तरीके से मैंने बना दिया आपको, ठीक है। अगर हम इस तरफ की बात करें और इस तरफ की बात करें, क्या डिफरेंस है? एक तरफ तो केव बन रही है, एक तरफ केव नहीं बन रही। तो जिस तरफ केव बनती है उसको कहा जाता है कनकेव। केव बनी ना, कनकेव। तो ये वाला फेस तो हो गया कनकेव वाला, अपोजिट वाला हो गया कन्वेक्स। तो केव कहाँ बन रही है? इसी फेस में बन रही है। तो ये वाला फेस तो हो गया हमारे पास कनकेव, ये तो हो गया हमारे पास कनकेव, और जो दूसरे वाला फेस है, पीछे वाला फेस है, वो हो गया हमारे पास कन्वेक्स। I think clear है यहां तक, ठीक है। इंटरकनेक्टेड सिस्टर्ने हैं बहुत सारे, इनका डायमीटर पूछा जा सकता है आपसे कभी, तो 0.5 micrometre से लेकर 1 micrometre तक के ये हो सकते हैं। इनकी डायमेंशन, इन सिस्टर्ने की डायमेंशन लिख लीजिएगा, 0.5 micrometre से लेकर 1 micrometre तक ये हो सकते हैं इनके सिस्टर्ने। अब एक तरफ के फेजेस की बात कर ली, तो अब हम दूसरी तरफ के फेजेस की बात भी कर लें। जो दूसरी तरफ के फेजेस है हमारे पास वो कैसे है? कनकेव फेज, एक नाम तो पता लग गया, अपोजिट नाम लिखना है। सिस था तो ये ट्रांस हो जाएगा, सिस था तो ये ट्रांस हो जाएगा, फॉर्मिंग था तो यहाँ पे मैच्योरिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मैच्योरिंग फेज हो जाएगा, ठीक है। हो गया इसका स्ट्रक्चर। काम देखें इसके, अब ये और क्या क्या काम कर सकता है, हमने इसके बारे में पढ़ा। यहां पर प्रोटीन की पैकेजिंग होती है, यहां पर क्या होता है, पैकेजिंग ऑफ प्रोटीन होती है इन इंटरकनेक्टेड सिस्टर्ने के बीच में। प्रोटीन पैकिंग लिखते हैं ना, कैमिलियो गोल्जी तो सबने नोट कर ही लिया होगा, ठीक है। तो यहां पर पैकेजिंग ऑफ प्रोटीन होती है, packaging of protein, modification of protein, अगर प्रोटीन को मॉडिफाई करना है तो मॉडिफिकेशन हो जाएगी। अगर किसी प्रोटीन को आगे भेजना है, आगे तो भेजना ही है, ठीक है, तो टैगिंग की जाएगी प्रोटीन की। एक टैग का नाम बता देता हूं आपको, मैनोज सिक्स फॉस्फेट, एक शुगर का रेसिड्यू है, mannose six phosphate. Mannose six phosphate is a tag specially for the lysosome. अगर किसी मॉलिक्यूल को लाइसोसोम में भेजना है तो उसके ऊपर जो टैग लगाया जाएगा that is of mannose six phosphate. Tagging की जाएगी यहाँ पर, proteins की सोर्टिंग की जाती है यहाँ पर। क्या की जाती है? प्रोटीन सॉर्टिंग की जाती है यहाँ पर, है ना। और तो और यहाँ पर कुछ कुछ ग्लाइकोप्रोटीन्स और ग्लाइकोलिपिड्स की सिंथेसिस भी की जाती है। तो यहाँ पर formation of glycolipids and glycoprotein, यहां लिख लें glycolipids and glycoproteins, glycolipids and glycoproteins भी बनाए जाते हैं, ग्लाइकोलिपिड्स, ग्लाइकोप्रोटीन्स। आई थिंक यहां तक की बात क्लियर है कि ये जो गोल्जी है ये है क्या। सिस्टर्ने है, कैमिलियो गोल्जी ने 1898 में डिस्कवर किए थे। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बिल्कुल पास की तरफ प्रेजेंट है, एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है। 0.5 micrometre से वन micrometre तक इनके डायमेंशन हो सकती है। इनके दो फेज की बात की, एक अंदर वाला फेज जिसको हमने नाम दिया cis phase, forming phase, convex phase, एक बाहर की तरफ वाले फेज को नाम दिया concave phase, trans phase and maturing phase. ठीक है, इनके काम देखें, packaging of protein, modification of protein, tagging and sorting. कुछ लाइसोसोम में अगर भेजा जा रहा है तो मैनोज सिक्स फॉस्फेट को वहां पर एड अप कर दिया जाता है। और तो और हमने पढ़ा यहाँ पर ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स का सिंथेसिस भी होता है, है ना। तो गोल्जी के बारे में हमने पढ़ लिया। तो हमने एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम के दो पार्ट्स को खत्म कर दिया। अब हम एंडो मेम्ब्रेन सिस्टम के नेक्स्ट पार्ट पर मूव करते हैं, जो कि है हमारे पास वैक्यूल, जो कि है हमारे पास वैक्यूल। अब वैक्यूल को ना बहुत जगह पे स्टोर हाउस भी कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत सारी चीजों को स्टोर कर लिया जाता है। सेल के अंदर जितना भी कंटेंट है ना उसको चक चक कर सारे को वैक्यूल के अंदर डाल दिया जाता है कि जी वैक्यूल में डाल दो, ये है तो ये भी वैक्यूल में डाल दो, वो है तो वो भी वैक्यूल में डाल दो। तो अब बात करते हैं हम वैक्यूल्स की, स्टोरेज की।
वैक्यूल के अंदर पानी को स्टोर किया जा सकता है, वाटर को स्टोर किया जा सकता है, सैप को स्टोर किया जा सकता है। सैप क्या होता है? हैं? सैप क्या होता है? अगर वाटर के अंदर बहुत सारे आयंस वगैरह मिक्स कर दिए जाएं, है ना, कुछ <clears throat> इनऑर्गेनिक कंटेंट को मिक्सड अप कर दिया जाए, तो हम उसको बोलते हैं सैप। जैसे वाटर के अंदर जो लिक्विड होता है, जो जाइलम के अंदर मूव कर रहा है, हम उसको, अ, सिंपल वाटर ना कहकर हम उसको क्या बोलते हैं? सैप बोलते हैं, ठीक है। तो अब हम वैक्यूल के बारे में बात करना स्टार्ट करते हैं। पहली और खास बात इंपॉर्टेंट वैक्यूल के लिए ये बात है हमारे पास कि जो हमारे वैक्यूल्स हैं, जो हमारे वैक्यूल्स हैं, they are single membrane structure. Vacuole कैसे है हमारे पास? सिंगल membrane स्ट्रक्चर है, सिंगल membrane स्ट्रक्चर। अब एक सोचने की बात है, यहां पर एक स्टोर किया जा रहा है चीजों को, है ना। अगर मैं कह रहा हूँ वैक्यूल है, इस वैक्यूल में बहुत सारी चीजों को स्टोर किया जा रहा है, तो मतलब बाहर से चीजें अंदर की तरफ लेके जाई जा रही है। अंदर तो पहले ही भरा हुआ है, और भीड़ भाड़ और डालते रहो उसके अंदर। तो ये अंदर जो सामान डालने का प्रोसेस है, ये तो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट हो गया ना, है ना। कैसा हो गया? Against the concentration gradient, against the concentration gradient. तो इसके अंदर जब सामान को डाला जाएगा वैक्यूल के अंदर बाहर से ला लाकर, तो अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट सामान आएगा यहाँ पर, ठीक है। और अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अंदर हम, अ, एटीपी को यूज करते हैं, एक एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है। अगर हम बात करें single membrane of the vacuole की, तो इस सिंगल membrane के लिए एक टर्म यूज की जाती है यहाँ पर, मतलब सिंगल, अ, वैक्यूल की membrane के लिए टर्म यूज की जाती है और उस membrane उसको बोलते हैं हम टोनोप्लास्ट। क्या बोलते हैं हम उसको? Tonoplast. Tonoplast is the single membrane of vacuole. क्या है? वैक्यूल की membrane है। वैक्यूल के अंदर कंटेंट हमने भर दिया, डाल दिया, ठीक है। वैक्यूल plant cells में भी मिल सकते हैं हमारे पास और वैक्यूल एनिमल सेल में भी मिल सकते हैं। But what are actually the differences between the vacuoles of plant cell and the animal cell? जो plant सेल में वैक्यूल मिलेगा ना, वो बहुत बड़ा वैक्यूल मिलेगा। plant सेल के अंदर बहुत बड़ा वैक्यूल मिलेगा और plant सेल के अंदर दैट कैन एक्वायर, अगर plant सेल के वैक्यूल की बात करें तो plant सेल में जो वैक्यूल मिलेगा that can acquire up to 90% of cell volume. 90% तो plant के अंदर वैक्यूल ही जगह घेर लेगा एक सेल का, ठीक है। और सिंगल वैक्यूल मिलेगा plant में, ऐसे बहुत सारे वैक्यूल नहीं मिलते, एक मिलेगा शानदार बड़ा वैक्यूल मिलेगा। लेकिन अगर हम बात करें animal cells की, तो animal cells के अंदर जो वैक्यूल मिलेंगे, एनिमल सेल में जो वैक्यूल मिलेंगे they are small in size, लेकिन वो मिलते मल्टीपल है, मल्टीपल मिलते हैं, स्मॉल साइज के मिलते हैं, और ऐसा भी हो सकता है कि ना मिले, दे मे बी एब्सेंट, ऐसा हो सकता है ना भी हो वहां पर, तो कुछ जरूरी नहीं है कि हमेशा होगा ही होगा, ठीक है। वैक्यूल, वैक्यूल की अगर हम एक और बात पे चलें तो वैक्यूल्स के नाम देखते हैं हम कि वैक्यूल्स के नाम क्या है, जैसे कि फूड वैक्यूल, जैसे कि हमारे पास कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, ठीक है, food vacuole and contractile vacuole की बात कर लेते हैं, ठीक है, लिख देते हैं यहाँ पे। सबसे पहले कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल की बात करते हैं। देखिए कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल का क्या काम है, जहां पर भी आपको मिल जाए कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल, उसका काम है ऑस्मो रेगुलेशन का, उसका काम है एक्सक्रीशन का। Osmoregulation and excretion are the functions of contractile vacuole. अब सोच रहे होंगे ये ऑस्मो रेगुलेशन क्या बला आ चुकी है अब हमारे सामने, नथिंग, कुछ नहीं है। जैसे हमारी किडनी क्या कर रही है, हमारी बॉडी में आयंस के बैलेंस को मेंटेन कर रही है, हमारी बॉडी के अंदर वाटर के बैलेंस को मेंटेन कर रही है, that is osmo regulation, ठीक है। वैसा वैसा ऑस्मो रेगुलेशन का काम, मेंटेनेंस का काम कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल करते हैं, ठीक है। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल क्या कर रहे हैं, लिख देते हैं ना इनके साथ में, they are doing function of, ये कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल क्या काम कर रहा है, ऑस्मो रेगुलेशन कर रहा है, ऑस्मो रेगुलेशन कर रहा है, और ये साथ में क्या कर रहा है, एक्सक्रीशन कर रहा है, ठीक है। यहां तक की बात क्लियर है, क्लियर है। नेक्स्ट वैक्यूल हम बात करें फूड वैक्यूल की बात करें। फूड वैक्यूल तो सबने देखा सुना, मतलब देखा तो क्या सुना सबने होगा फूड वैक्यूल के बारे में। फूड वैक्यूल के बारे में सबने अमीबा के बारे में पढ़ा होगा ना, अमीबा क्या करता है, स्यूडोपोडिया। अमीबा के पास कुछ स्यूडोपोडिया प्रेजेंट होते हैं, उन स्यूडोपोडिया की हेल्प से वो फूड को ग्रैब करता है, और जब वो ग्रैब करता है तो उसके अंदर एक वैक्यूल की फॉर्मेशन हो जाती है जिसमें फूड प्रेजेंट है, उसी वैक्यूल को फूड वैक्यूल कहा जाता है, ठीक है। तो इतना ही सब कुछ आपने वैक्यूल के बारे में पढ़ना है, ठीक है। वैक्यूल सिंगल membrane है, टोनोप्लास्ट उसकी membrane का नाम है, उसमें बहुत सारा सेल सैप और water, other things, other organic matter उसके अंदर प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। अगेंस्ट द कंसंट्रेशन ग्रेडियंट उन सभी कंटेंट को अंदर डाला जाता है, against the concentration gradient move करवाया जाएगा सब चीजों को वैक्यूल के अंदर, ठीक है। वैक्यूल plant cells और animal cells दोनों में मिल सकता है। plant सेल में 90% तक का पार्ट उसके अंदर एक्वायर करता है। एक बात और कि जो हमारे पास मेरिस्टेमेटिक सेल होते हैं ना, you all know what are actually meristematic cell, वो सेल्स जिनके पास plant के अंदर डिवीजन की कैपेबिलिटी है, plant के अंदर जिन सेल्स में डिवीजन की कैपेबिलिटी है उनके अंदर इतने बड़े-बड़े वैक्यूल नहीं मिलते। अगर उनमें इतने बड़े-बड़े वैक्यूल मिलेंगे तो वो उनकी डिवीजन की कैपेबिलिटी के साथ हिंड्रेंस क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो वहां पर, अ, ऐसे नहीं है कि वहां पे भी इतने बड़े-बड़े वैक्यूल मिल रहे हैं, नहीं, ठीक है। plant सेल के अंदर 90% तक का पार्ट वैक्यूल्स फिल कर रहे हैं, animal सेल के अंदर मल्टीपल वैक्यूल मिलते हैं, स्मॉल मिलते हैं, और हो जरूरी नहीं है कि हमेशा मिले, लेकिन plant सेल में मिलेगा ही मिलेगा वैक्यूल, ठीक है। This is about the vacuole. हाँ, उसके बाद में हमने दो तरह के वैक्यूल की बात की, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल की बात की और फूड वैक्यूल की बात की। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल ऑस्मोरेगुलेशन और एक्सक्रीशन में रोल प्ले कर रहा है, फूड वैक्यूल फूड को ग्रैब, जो ग्रैब करा हुआ फूड है उसको अंदर रखेगा अपनी बॉडी के अंदर अमीबा, ठीक है, उसको डाइजेस्ट करेगा वहां पे बैठ के, ठीक है। This is about the vacuole, ठीक है, ये वैक्यूल के बारे में हो गया। अभी हम जो नेक्स्ट, अ, थोड़ा हमारा रह गया एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का चौथा पार्ट, हमने तीन पार्ट कवर कर दिए, एंडोमेम्ब्रेन का part endoplasmic reticulum, Golgi bodies, vacuole and अब बात आ गई लाइसोसोम्स की, कि लाइसोसोम्स क्या है, ठीक है। चलो, लाइसोसोम्स के बारे में सुना है सबने, they are called the suicide bags. देखिए अगर किसी ने कुछ नोट करना है ना तो कर लो, मैं इरेज कर रहा हूं, ठीक है। वैक्यूल्स के बारे में सबने सुना होगा, they are called the suicide bags of, है ना, ऑफ द सेल। क्यों कहा जाता है उनको सुसाइड बैग्स? आज आपको पता लग जाएगा उनको सुसाइड बैग्स क्यों कहा जाता है, ठीक है। उनका काम है लाइसोसोम का कि ब्रेक डाउन द स्टफ, जो कंटेंट प्रेजेंट है सेल के अंदर, एक्स्ट्रा कंटेंट प्रेजेंट है, कुछ वेस्ट है, कुछ टॉक्सिक सब्सटेंसेस है, ठीक है, कोई फॉरेन बॉडी अंदर एंटर कर चुकी है सेल के, तो उसको जो डिग्रेड करने का काम है, उसको ब्रेक डाउन करने का जो काम है, वो हमारे लाइसोसोम को सौंपा हुआ है। वो सारा काम कौन करता है? लाइसोसोम करते हैं। लाइसोसोम्स, लाइसोसोम्स में बहुत सारे एंजाइम, membrane बाउंड स्ट्रक्चर है, ठीक है, बहुत सारे एंजाइम्स मिलते हैं, इसमें एंजाइम्स मिलते हैं जिनका एंजाइम्स का काम है ब्रेक डाउन करना स्टफ को। एंजाइम्स का नेचर हाइड्रोलिटिक है। एंजाइम्स कैसे है? हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स है। लगभग लगभग 60 different different kinds of enzymes lysosome के अंदर मिलते हैं, 60, ठीक है। उनमें से कुछ एंजाइम लिखते हैं, प्रोटीएज, लिपेज, कार्बोहाइड्रेटेज, ठीक है, कार्बोहाइड्रेटेज मतलब प्रोटीन को तोड़ने वाले, लिपिड को तोड़ने वाले, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ने वाले, सब चीजों को तोड़ने वाले वहां पे हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स प्रेजेंट है। And these enzymes are active at, at high, uh, low pH, sorry, ठीक है, हाईली एसिडिक पीएच, ठीक है, और लो पीएच, ठीक है। और ये एंजाइम्स एक्टिव कब रहते हैं? एसिडिक पीएच में। और कितने के एसिडिक पीएच लगभग बोल सकते हैं, 5 पीएच के आसपास ये एक्टिव रहते हैं, 5 एसिडिक ही होता है ना, ठीक है। तो इन, ये इन पीएच पे ये एक्टिव रहेंगे, ठीक है। इनका काम है ब्रेक डाउन करने का स्टफ को, बाहर से कोई भी चीज फॉरेन बॉडी आ गई उसको डिग्रेड करना है, सेल के अंदर कुछ गलत सिंथेसाइज हो गया, कोई प्रोटीन गलत बन गया तो उसको डिग्रेड करना है। तो मतलब ब्रेक डाउन करने का काम है, जो हाईली कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल है उनको सिंपल सिंपल मॉलिक्यूल में तोड़ने का ये काम करते हैं, ठीक है। कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को सिंपल सिंपल मॉलिक्यूल में तोड़ने का काम करते हैं। प्रोटीन को तोड़ेंगे तो अमीनो एसिड अमीनो एसिड कर देंगे, अगर ये, अ, कार्बोहाइड्रेट को तोड़ेंगे तो ग्लूकोज ही ग्लूकोज कर देंगे, लिपिड को तोड़ेंगे तो ग्लिसरॉल और फैटी एसिड्स कर देंगे, ठीक है। कुछ इस तरीके के काम करने का, काम करने का फंक्शन है इनका, ठीक है। Why they are called the suicide bags, ठीक है, ये तो इनका काम हो गया, इनको सुसाइड बैग हमने क्यों कहा, ठीक है। इनको सुसाइड बैग कहने के पीछे फंक्शन क्या है? जो लाइसोसोम्स है, कुछ membrane बाउंड स्ट्रक्चर्स है, एंड दिस ऑल थिंग तुम्हें पता है। इन केस सेल को कुछ हार्म हो जाता है, सेल्स को कुछ डिस्ट्रक्शन हो गया, तो ये करेंगे क्या, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स सेल के अंदर सिक्रीट कर देंगे और सेल के अंदर सिक्रीटेड हाइड्रो एंजाइम्स सभी Organelles को एंड अदर थिंग्स को डिग्रेड कर देंगे, सॉरी, अ, डिग्रेड कर देंगे, डिटोरेट कर देंगे। अब अंदर 60 तरह के एंजाइम्स है, प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट सबको तोड़ने का काम कर देंगे, तो सब कुछ टूट जाएगा, अल्टीमेटली सेल की डेथ हो जाएगी, ठीक है। और इसी वजह से इनको सुसाइड बैग्स कहा जाता है, ठीक है। So this is all about the lysosomes. तो आज के सेशन में हमने एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम के बारे में कवर किया। हमने कहा कि एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम है क्या, क्यों है, हमने इसकी बात की कि सेल के अंदर कुछ ऐसे मेम्ब्रेनस स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट है जिनके फंक्शंस एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेटेड है, इसीलिए वजह से हमने उनको एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम कहा। और यहाँ पे चार चीजें इंक्लूडेड है एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम में। पहला एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, दूसरा गोल्जी, तीसरा वैक्यूल, चौथा लाइसोसोम्स। चार चीजें कोऑर्डिनेटेड एक दूसरे के साथ में, फंक्शंस कोऑर्डिनेटेड है, इसीलिए वजह से ये एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का पार्ट है। हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात की, दो तरह का एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। स्मूथ लिपिड्स बना रहा है, स्टेरॉइड हार्मोन्स जहां पे बन रहे हैं वहां पर ज्यादा अमाउंट है इनका। अ, जो हमारे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम थे वहां पे राइबोसोम्स अटैच थे, प्रोटीन बनाने का काम कर रहे थे, तो जहां पर प्रोटीन ज्यादा बनना चाहिए वहां पर वो रोल प्ले कर रहे थे प्रोटीन। ये हो गया हमारा एंड, अ, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम। गोल्जी बॉडी की हमने सिस फेज की बात की, फॉर्मिंग फेज की बात की, कन्वेक्स फेज की बात की, अपोजिट वाले को हमने ट्रांस फेज कहा, कनकेव फेज कहा, मैच्योरिंग फेज कहा। यहाँ पर फंक्शंस कौन-कौन से हो रहे थे हमारे गोल्जी बॉडी के अंदर? यहाँ पर प्रोट-, अ, प्रोटीन की पैकेजिंग हो रही थी, सोर्टिंग हो रही थी, वहां पर कुछ टैग लगाए जा रहे थे, जैसे कि अगर लाइसोसोम में कुछ भेजना है तो मैनो सिक्स फॉस्फेट का टैग लगाया जा रहा था। कुछ, अ, ऐसे ही प्रोसेसेस यहाँ पर हो रहे थे। उसके बाद में हमने वैक्यूल की बात की, जहां पर मेम्ब्रेन का नाम टोनोप्लास्ट था, सिंगल मेम्ब्रेन थी वैक्यूल की, और डिफरेंट डिफरेंट फूड स्टफ को यहाँ पे स्टोर किया जा रहा था। अगर हम बात करें लाइसोसोम की, तो यहाँ पर वेस्ट डिस्पोजल यूनिट है एक टाइप से ये, ठीक है, सुसाइड बैग कहा जाता है, और सब कुछ यहाँ से, अ, ब्रेक किया जाएगा, सब कुछ यहाँ पे हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स प्रेजेंट है, हाईली एसिडिक पीएच पे वर्क करते हैं लाइसोसोम के। So this is all about today's session. Uh, hope है, होपफुल, होपफुल, uh, होप है आपको सबको समझ में आया होगा सब कुछ, ठीक है। सो ठीक है, thank you, okay, bye bye, going to meet you in another session, bye bye.